देसी चने का इतना टेस्टी नाश्ता आज तक आपने कभी नहीं खाया होगा। एक बार मेरे तरीके से ये नाश्ता बनाकर खाएँगे ना तो आपके बच्चे रोज़ मांग मांग कर खाएँगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है। एक बार आप लोग ज़रूर घर पे ट्राई करिएगा और इसे बनाना भी बहुत आसान है। लिए है मैंने देसी चने और इन्हें मैंने रात भर पानी में भिगो दिया था और मैंने इसमें किसी भी तरह का सोडा या कुछ भी नहीं डाला है। इन्हें सिर्फ़ रात भर पानी में सोख होने दिया। फिर सुबह मैंने इसे बीन कर धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है और फिर मैं अपने सारे चनों को मिक्सर में ट्रांसफ़र कर दूँगी। ये देखिए यहाँ पे मैंने मिक्सी में ट्रांसफ़र कर दिया और फिर मैंने डाली है सात आठ कलियाँ लहसुन की और ये देखिए फिर मैंने उसमें थोड़ी सी हींग डाली है। हींग हमें थोड़ी ज़्यादा डालनी है और इन सब का एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए ये हमारा पेस्ट बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है और अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हमें इसको बहुत पतला नहीं करना है। ये देखिए, इसको थिक बैटर ही हमारा रखना है। और फिर हमने उसमें ऐड किया ढेर सारी हरी मिर्च, थोड़े से महीन कटे पुदीने के पत्ते, थोड़ी सी धनिया। ये सब के फ्लेवर ना इस चने में बहुत टेस्टी लगते हैं। एक बार आप लोग ज़रूर इसे डालिएगा और बना रही हूँ ना, बिल्कुल वैसे बनाइएगा। और फिर मैंने इसमें डाला ग्रेट किया हुआ अदरक। और ये देखिए, फिर इसमें मैंने और फिर मैंने उसमें दो आलू को अच्छे से मैश करके उसमें डाल दिया है। इससे बहुत ही अच्छी एक तो बाइंडिंग हो जाएगी आलू और चने की और फिर बहुत ही टेस्टी भी लगता है। और फिर मैंने उसमें डाला नमक स्वाद अनुसार, जैसा आप खाते हो उसी हिसाब से आप अपना डाल लीजिएगा। मुझे इसे थोड़ा सा स्पाइसी और बनाना था तो मैंने इसमें थोड़ी सी अजवाइन डाली और फिर मैंने डाला कुटा हुआ लाल मिर्च। और अगर आपको नहीं ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और फिर मैंने डाला थोड़ा सा जीरा, क्योंकि जो ये जीरा होता है ना बहुत टेस्टी लगता है। और फिर मैंने इसमें डाला थोड़ा सा सब्ज़ी मसाला और थोड़ी सी धनिया पाउडर, क्योंकि धनिया का भी फ्लेवर जो है वो काफ़ी अच्छा लगता है। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैं स्पून से अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। और फिर ये देखिए खूब अच्छे से हमें यहाँ पे इसको मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। और फिर मैंने इसे स्पून से के बाद फिर मैंने इसे हाथ से भी अच्छे अच्छे से मिक्स हो जाए और सारी चीज़ें इसमें आपस में मिल जाएँ। कढ़ाई में मैंने गरम किया तेल और ये देखिए इसकी छोटी छोटी टिक्कियाँ बनाकर इन्हें डाल दिया है और इन्हें हम धीमे धीमे आँच पर एकदम करारी लाल होने तक अच्छे से पकाएँगे। ये देखिए जैसे मैं डाल रही हूँ एक एक करके अच्छे से डाल देंगे और फिर इन्हें हम करारा धीमे धीमे आँच पर बनाते रहें।
जितनी धीमी धीमी आंच पर हम इसे सेकेंगे, ये अंदर तक पक जाएँगे और अगर हम तेज़ आंच पे करेंगे तो ये ऊपर तो लाल हो जाएँगी, पर अंदर से ये कच्ची रहेंगी। ये बहुत ही अच्छा नाश्ता है, चाय के साथ सुबह मॉर्निंग में, इवनिंग में आप खाइए, बहुत टेस्टी लगता है, बहुत यम्मी लगता है। हम इसे धीरे धीरे पलटेंगे और एक एक करके थोड़ा सा टाइम लेकर इसे पकाएँगे। ये देखिए कितनी अच्छी और गोल्डन हो गई हैं और ये देखिए मेरी बिल्कुल टेस्टी नाश्ता चने का बिल्कुल तैयार है और अब हम इसे अच्छे से निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह इसका तेल अच्छे से छान कर हम निकाल लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मेरी सारी टिक्कियाँ बिल्कुल बनकर तैयार हो गई हैं। ये देखिए कितनी क्रिस्पी, कितनी करारी लग रही है ना, बहुत टेस्टी लगती हैं। और ये देखिए आप इसे टमाटो सॉस, ग्रीन चटनी किसी के साथ भी खाएंगे ना, बहुत टेस्टी लगती है, बहुत यम्मी लगती है। एक बार आप बनाकर दिखाइएगा, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, कमेंट करके बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Okay, bye.